धरती के दो तिहाई हिस्से में समंदर ही समंदर है। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि हम चांद के बारे में ज्यादा जानते हैं और समुद्र के बारे में कम, क्योंकि हम अभी सागर के सिर्फ पाँच परसेंट हिस्से के बारे में ही जानते हैं। पचानवे परसेंट समुंदर अभी भी हमारे लिए अनजान है। समुंदर अपने भीतर बड़े-बड़े राज छुपाए हुए हैं। हम आपके लिए लेकर आए हैं समुंदर के ऐसे ही सात अनसुलझे रहस्य। अगर आपको समुद्री दुनिया पसंद है और वो ब्लू स्काई जैसे दिखने वाला समुद्र आपको बहुत इंस्पायर करता है तो ये वीडियो ज़रूर देखें। आज हम आपको कुछ ऐसी जगह के बारे में बताएंगे जो कि समुद्र के अंदर है और जब आप उन्हें देखेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं समुद्र के अंदर की अनोखी दुनिया। Underwater crop circles. दक्षिणी जापान में समुद्र के तलहटी में गोल आकृतियां मिलती है। इन्हें सबसे पहले उन्नीस सौ पचानवे में देखा गया था। उसके बाद डाइवर्स को ऐसी कई सारी आकृतियां मिली। बहुत से लोग मानते हैं कि ये एलियंस का काम है। उनका मानना है कि यू एफ ओ यानी कहा जाए कि एलियंस के प्लेन और शिप से ऐसी संरचनाएं बनती है। हालांकि दो हज़ार ग्यारह में साइंटिस्ट ने बताया कि पाँच इंच लंबी एक मेल पफर मछली ऐसी संरचनाएं बनाती है। वह फीमेल फिश को आकर्षित करने के लिए ऐसा करती है। इसके बावजूद बहुत से लोग इसे एलियंस का ही काम मानते हैं। मोस्ट कैंकन अंडरवाटर म्यूजियम पाँच सौ से अधिक जीवन आकार की मूर्तियों से बना मोस्ट समुद्र के सतह से अट्ठाईस फीट नीचे छिपी अविश्वसनीय मूर्तियां प्रदान करता है। इसका मतलब है कि डाइविंग एकमात्र तरीका है इसका राज खोजने का। Grand Cancun Oasis Palm. Grand Cancun Oasis Palm एक अवधारणात्मक एको होटल है जो सबसे शानदार होटलों में से एक है। यह न केवल समुद्री चमत्कारों का चमकदार दृश्य प्रदान करता है बल्कि यात्रियों को एक शानदार डाइविंग अनुभव भी प्रदान करता है। Abandoned underwater strip club in Israel. Nimbus Show Bar एक स्ट्रिप क्लब था जिसे बंद कर दिया गया है। वहाँ के लोकल पब्लिक इसे अंडर वाटर पॉर्न के नाम से भी बुलाते हैं। लायन सिटी चाइना पूर्व के अटलांटिस के रूप में भी जाना जाता है। शहर को लायन सिटी नाम मिला क्योंकि यह पांच नक्काशीदार शेर के सिर से घिरा हुआ है। इस जगह के बारे में दिलचस्प बात यह है कि सीढ़ियों से लेके एंड तक पूरा शहर अभी भी वैसा ही है जैसा इसे बनाया था, बिल्कुल अनडैमेज। डाइव ऑपरेटर्स अक्सर इस जगह पर तस्वीरें खींचने जाते हैं।
फुजिकावा मारू। फुजिकावा मारू एक एक सौ बत्तीस मीटर लंबा ध्वस्त विमान परिवहन जहाज है जो उन्नीस सौ चौवालीस में टारपीडो द्वारा मारा जाने के बाद डूब गया था। अब इसे ट्रुक लागून में डाइव लगाने के लिए सबसे अच्छा डिस्ट्रॉय हुए जहाजों में से एक माना जाता है। न केवल इस जगह पर वॉर ऑफ पैसिफिक के देशभक्ति आकर्षण है, बल्कि विभिन्न लोगों को चुक राज्य के इतिहास का पता लगाने में भी ये मददगार है। ब्रिटानिक रेक। ब्रिटानिक जहाज, जिसे टाइटैनिक के सिस्टर जहाज भी कहा जाता है, जो उन्नीस सौ सोलह में एच एम एच एस खत्म होने के बाद ब्रिटानिक एक समुद्री म्यूजियम बन गया। यह तीन ओलंपिक क्लास जहाजों में से एक था जो अब पानी के सतह के नीचे एक सौ बाईस मीटर है। डाइवर्स के लिए एक लोकप्रिय आकर्षण है और यहाँ पर जाने के लिए ग्रीक गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ती है, जो कि काफी मुश्किल है क्योंकि इस जगह को ब्रिटिश कब्र के रूप में घोषित किया गया है। ओशंस बहुत डीप होते हैं और उसमें कई सारे राज छुपे होते हैं। हम आम इंसानों के बस की बात नहीं है कि समंदर के गहरे राज को हम जान सके। हाँ, कोशिश करने पर हमें कुछ पता जरूर लग सकता है। आज हमने कुछ समुंदर में छुपे हुए राज आपको बताए। अगर आपको भी ऐसे कोई राज के बारे में पता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करें। ओके गाइस, तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.